हेलो विद्यार्थियों, LV Classes के इस न्यू लाइव स्ट्रीम में आप सभी का स्वागत है। तो मैथ्स के इस लेक्चर में आज आप सभी लोग यहाँ पर जो है प्रश्नावली 4.5 जो है पढ़ने वाले हैं। लेकिन इस एक्सरसाइज को पढ़ने से पहले जो है आपको यहाँ पर कुछ टॉपिक्स जो है वो क्लियर करने होंगे। अगर आपको इन सभी टॉपिक्स के बारे में जो है अच्छे से पता रहेगा तो आगे आपको एक्सरसाइज सॉल्व करने में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी। इसके अलावा जब सारणिक स्टार्ट किया गया था तो वहाँ पर इन सभी टॉपिक्स के बारे में आपको बताया भी गया था। तो अब यहाँ पर जो है आपका रिविजन भी हो जाएगा और सारे कॉन्सेप्ट भी यहाँ पर आपके क्लियर करा दिए जाएंगे। इसके अलावा फिर भी अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताया करिए। इसके अलावा जो बच्चे ऐप पर ज्वाइन किए हुए हैं उन सभी को जो है यहाँ पर इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बाकी जो बच्चे यूट्यूब पर देख रहे हैं अगर वो भी पीडीएफ चाहते हैं तो उसके लिए जो है आप लक्ष्य बैच यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको फिजिक्स, मैथ इन सभी के पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे और साथ में chemistry के रिकॉर्डेड लेक्चर और नोट्स बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, अब आप यहाँ पर पढ़ेंगे इसमें आव्यूह के सहखंडज एवं व्युत्क्रम, आप बोल सकते हैं adjoint and inverse of matrix के बारे में आप पढ़ने वाले हैं। इसके पहले जो है आपने पढ़ा था सहखंड के बारे में, जहां पर आपको सहखंड और उपसारणिक बताया गया था। आप सहखंड बोल सकते हैं या फिर आप बोल सकते हैं सहगुणनखंड, सहखंड या फिर सहगुणनखंड। तो ये यहाँ पर हो जाएगा आपका, जिसमें आपको बताया गया था इसे आप ए आई जे या फिर सी आई जे से जो है प्रदर्शित कर सकते थे। इसे बोला जाता था सहखंड या फिर सहगुणनखंड। लेकिन जो अब आप पढ़ेंगे इसे बोला जाएगा सहखंडज और इसे हम लोग जो है यहाँ पर क्या बोलते हैं, एडजॉइंट। और इसे जब भी लिखा जाएगा तो इसे आप ऐसा लिख सकते हैं एडजॉइंट, जैसे आप आव्यूह ए का यहाँ पर सहखंडज ज्ञात कर सकते हैं तो इस प्रकार से लिखेंगे आप एडजॉइंट ऑफ ए, इससे आप बोलेंगे यानी कि आव्यूह ए का सहखंडज, इसे आप लिखेंगे एडजॉइंट ऑफ ए। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और जो सहगुणनखंड या फिर सहखंड होता है उसे आप इस प्रकार से यहाँ पर प्रदर्शित करते थे। इसके बारे में आपने पहले वाले एक्सरसाइज में पढ़ा है तो उससे आप लोग एक बार रिवाइज जरूर कर लीजिएगा, तो आपको यहाँ पर इस एक्सरसाइज के सभी टॉपिक जो है अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए सहखंडज आव्यूह यानी कि एडजॉइंट मैट्रिक्स क्या होता है। इसके लिए मान लीजिए आपके पास कोई एक ए जो है एक वर्ग आव्यूह है, किस प्रकार का, एन गुणे एन कोटि का आपको यहाँ पर जो है एक वर्ग आव्यूह दिया गया है। तो आपको अगर ए का सहखंडज ज्ञात करना है तो ए का सहखंडज जो होगा उससे आप इस प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं एडजॉइंट ऑफ ए।
बराबर होता है सी की पावर टी, इस प्रकार से लिख सकते हैं, जिससे आपको पहले ही बताया गया था पावर में टी लिखा हो या डैश लगा हो तो इसका मतलब परिवर्त आव्यूह, ये आपको बताया जा चुका है। सी की पावर टी का मतलब ट्रांसपोज मैट्रिक्स, यानी कि यहाँ पर जो है परिवर्त आव्यूह की बात हो रही है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। और अगर सी की बात करें तो सी क्या है आप बता सकते हैं, जहां सी जो है ये सहगुणनखंडों से बना आपका आव्यूह होता है, तो आप बता सकते हैं सी जो है सह सहगुणनखंडों से बना आव्यूह, तो ये आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पर यहाँ पर एडजॉइंट ए यानी कि सहखंडज जो है आपका, ये किसका सहखंडज दिया गया है, आव्यूह ए का सहखंडज, ये किसके बराबर है, सी की पावर टी, यानी कि यहाँ पर जो है सी की पावर टी का मतलब परिवर्त आव्यूह, और सी क्या है ये आपको बता दिया गया कि सह गुणनखंडों से बना आव्यूह। इसको समझने के लिए ध्यान दीजिए, जैसे कि आप मान लीजिए आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे आप इससे जो है यहाँ पर इस पूरी कंडीशन को बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे। सबसे पहले ध्यान दीजिए, जैसे कि मान लीजिए आपको यहाँ पर जो है एक आव्यूह ए दिया गया है, इस प्रकार से इसके अवयव यहाँ पर आपको दिए गए हैं A one one, A one two, A one three, इसके बाद ए टू वन, फिर है ए टू टू और इसके बाद है ए टू थ्री और फिर यहाँ पर है A three one, three two और थ्री थ्री। इस प्रकार से यहाँ पर ए जो है आपको ये एक मैट्रिक्स दिया गया है, यानी कि एक आव्यूह दिया गया है तीन गुणे तीन कोटि का। तो आपको जो सहगुणनखंड बताया गया है यहाँ पर जो है आपने पढ़ा है सहगुणनखंड, सहगुणनखंड, और सहगुणनखंड के बारे में आपको बताया गया है ए आई जे बराबर होता है माइनस वन की पावर आई प्लस जे और इसके अलावा एम आई जे, जहाँ पर एम आई जे आपका माइनर यानी कि ये जो है आपका उपसारणिक होता है, इसके बारे में भी आपको बताया जा चुका है। तो यहाँ पर आपको ये ज्ञात करना होगा सहगुणनखंड सबसे पहले। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर सहगुणनखंड से बना आपको आव्यूह ज्ञात करना है यानी कि सी। अब ध्यान दीजिए जब आप सी ज्ञात करेंगे तो किस प्रकार से आप लिखेंगे। सबसे पहले ध्यान दीजिए जैसे कि ये दिया गया है पहला अवयव, तो इस अवयव का जब आप सहखंड ज्ञात करेंगे यानी कि यहाँ पर सहगुणनखंड ज्ञात करेंगे तो इस प्रकार से लिख सकते हैं ए वन वन, ये हो जाएगा। इसी प्रकार से जब दूसरे अवयव का सहगुणनखंड ज्ञात करेंगे तो इसे ऐसा लिख सकते हैं।
इसका ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा ए वन थ्री। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर सभी अवयवों के जो है सहखंड यानी कि सहगुणनखंड ज्ञात करने हैं। इसका ज्ञात करेंगे तो ए टू वन आ जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा टू टू और ये हो जाएगा टू थ्री। इसी प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा थ्री वन, फिर इसके बाद हो जाएगा थ्री टू और फिर यहाँ पर हो जाएगा थ्री थ्री। इस तरीके से जो है आप यहाँ पर सी ज्ञात कर सकते हैं। ये जो है आपका सहगुणनखंड से बना यहाँ पर आव्यूह हो जाएगा। और जब आप सहगुणनखंड से बना आव्यूह ज्ञात कर लेंगे तो आपको यहाँ पर जो है ज्ञात क्या करना है, सहखंडज। सहखंडज का मतलब एडजॉइंट ऑफ ए, यानी कि जो आपको ये आव्यूह दिया गया है इस आव्यूह का आपको सहखंडज अगर ज्ञात करना है तो आप क्या करेंगे, सी की पावर टी, यानी कि जो सी ज्ञात हुआ है इसका आपको परिवर्त आव्यूह ज्ञात कर लेना है। तो अब ध्यान दीजिए, जब आप इसका परिवर्त आव्यूह ज्ञात करेंगे तो परिवर्त आव्यूह ज्ञात करने के लिए आपको बताया गया है कि रो को हम लोग कॉलम में चेंज कर सकते हैं। जैसे कि ध्यान दीजिए, ये इसकी पहली रो है, इससे कॉलम बना दीजिए तो ए वन वन यहाँ पर हो जाएगा वन टू और यहाँ पर हो जाएगा वन थ्री। इस प्रकार से पहली रो जो थी इसे पहला कॉलम बना दिया गया, दूसरी रो जो दी गई इसे दूसरा कॉलम बना दीजिए, टू वन ये हो जाएगा आपका टू टू और फिर इसके बाद हो जाएगा टू थ्री। उसी प्रकार से ध्यान दीजिए, ये तीसरी रो है, इसे तीसरा कॉलम बना दीजिए, यानी कि ए थ्री वन ये हो जाएगा थ्री टू और इसके अलावा यहाँ पर हो जाएगा ए थ्री थ्री, इतना हो जाएगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर एडजॉइंट ए यानी कि सहखंडज ज्ञात करना होगा। ये जो है यहाँ पर आव्यूह ए का सहखंडज है, इससे आप लिख सकते हैं आव्यूह ए का सहखंडज। तो ये यहाँ पर जो है आपका आव्यूह ए का जो है सहखंडज हो जाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा। एडजॉइंट ए यानी कि ये जो है आव्यूह ए का सहखंडज है। सहखंडज ज्ञात करने के लिए सी की पावर टी, सी क्या है, ये आपका जो है यहाँ पर सहगुणनखंडों से बना एक आव्यूह है। ये आप देख सकते हैं, ये आपको आव्यूह ए दिया गया था, जो स्मॉल ए लिखा गया, ये सभी जो है इस आव्यूह के अवयव दिए गए हैं। जब इन सभी अवयवों के हम लोगों ने सहगुणनखंड ज्ञात किए तो ये आप देख सकते हैं ये जो है एक सहगुणनखंड से बना आव्यूह हो गया। और जब इसका हम लोग परिवर्त आव्यूह ज्ञात करेंगे तो यहाँ पर इसका जो परिवर्त आव्यूह आएगा वो क्या हो जाएगा, इस आव्यूह का सहखंडज हो जाएगा, यानी कि एडजॉइंट ऑफ ए हो जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर जो है सहखंडज ज्ञात करेंगे। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। अब आपको यहाँ पर सहखंडज के जो है कुछ गुणधर्म याद रखने हैं। यहाँ पर जो सहखंडज आव्यूह होगा उसके आपको कुछ गुणधर्म याद रखने हैं। जैसे कि ध्यान दीजिए, मान लीजिए ए यहाँ पर जो है एक एन गुणे एन कोटि का वर्ग आव्यूह है, तो सबसे पहला गुणधर्म आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर, कहीं पर अगर आपको ए इंटू एडजॉइंट ए दिया गया है तो ये जो है बराबर होता है determinant of A into I, यानी कि सारणिक ए इंटू आई के बराबर होता है। और इसके अलावा ये जो दिया गया था आपको ए इंटू एडजॉइंट ए, इसे आप ऐसा भी लिख सकते हैं एडजॉइंट ए इंटू ए, इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। तो ये गुणधर्म आपको यहाँ पर याद रखना है। ए आपका एक एन कोटि का जो है यहाँ पर आव्यूह दिया गया है, तो यहाँ पर ए डॉट एडजॉइंट ए जो होगा, डॉट का मतलब इंटू यहाँ पर दिया गया, उसी प्रकार से डिटर्मिनेंट ए आई, आई क्या है यहाँ पर उसी कोटि का जो है एक ये जो है आपका यहाँ पर इकाई यानी कि तत्समक आव्यूह हो जाएगा। इस प्रकार से आपको ये गुणधर्म याद रखना है। इसके अलावा सेकंड गुणधर्म आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, आप लोग याद रखेंगे एडजॉइंट ए, यानी कि अगर आपको इस प्रकार से दिया गया है कहीं पर डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए, तो इसका मान जो होगा वो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन इसके बराबर होगा। डिटर्मिनेंट एडजॉइंट ए जो दिया गया इसका मान determinant of A N minus one यानी कि सारणिक ए की power N minus one. N क्या है यहाँ पर इस आव्यूह की कोटि है, एन यहाँ पर क्या है कोटि दी गई है, ये आप लोग याद रखेंगे। इसके अलावा तीसरा गुणधर्म आप लोग याद रखिएगा, अगर मान लीजिए एडजॉइंट ए बी दिया गया है तो एडजॉइंट ए बी बराबर होता है एडजॉइंट बी और इंटू एडजॉइंट ए, ये आप लोग याद रखेंगे। एडजॉइंट ए बी बराबर होता है adjoint B into adjoint A, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर एडजॉइंट ए डैश, अगर आपको ऐसा कहीं पर दिया गया तो इससे आप ऐसा लिख सकते हैं एडजॉइंट ए का होल डैश, ए डैश लगा था, डैश का मतलब यहाँ पर इसका परिवर्त आव्यूह दिया गया। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर ये गुणधर्म याद रखने हैं, इनकी ज़रूरत आगे आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में जो है पड़ सकती है, तो ये आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर। इसके अलावा ध्यान दीजिए, अगर आपको आव्यूह का व्युत्क्रम ज्ञात करना है, आव्यूह का व्युत्क्रम, तो अब आव्यूह का व्युत्क्रम ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपको एक फॉर्मूला यूज करना है ए इनवर्स। आव्यूह का व्युत्क्रम इसे हम लोग लिखेंगे ए इनवर्स से, और फॉर्मूला होता है one upon determinant of A, इसके अलावा एडजॉइंट ए, ये फॉर्मूला याद रखना है आपको यहाँ पर। ये जो है जो फार्मूला दिया गया है ये आव्यूह का व्युत्क्रम यानी कि ए इनवर्स ज्ञात करने का फॉर्मूला है, ये आप लोग याद रखिएगा। अगर आपको आव्यूह का व्युत्क्रम ज्ञात करना है तो यहाँ पर आपको ए इनवर्स यानी कि ज्ञात करने के लिए आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करना है। इसके अलावा यहाँ पर एडजॉइंट ए, जब आप ये दोनों ज्ञात कर लेंगे सहखंडज और इसके अलावा डिटर्मिनेंट ऑफ ए, तभी यहाँ पर ए इनवर्स जो है ज्ञात होगा। इसके अलावा ज्ञात रखिएगा यहाँ पर कि ए इनवर्स आपका तभी ज्ञात होगा अगर यहाँ पर determinant of A is not equal zero, ये आप लोग याद रखिएगा यहाँ पर कि ए इनवर्स तभी ज्ञात होगा जब यहाँ पर determinant of A is not equal zero, यानी कि अगर आप डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करते हो इसका मान जीरो के बराबर नहीं आता है, तभी वहाँ पर ए इनवर्स का अस्तित्व होगा, ये आप लोग याद रखिएगा, तभी वहाँ पर ए इनवर्स ज्ञात किया जा सकता है। लेकिन अगर आपने डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात किया और इसका मान जीरो आ गया, तो अगर यहाँ पर आप बटे में जीरो रख देंगे तो इसका मान फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए जीरो से भाग करने पर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा यहाँ पर। इसलिए यहाँ पर अगर इसका मान जीरो नहीं होगा तभी यहाँ पर ए इनवर्स यानी कि आव्यूह के व्युत्क्रम का अस्तित्व होगा, ये आप लोग याद रखिएगा। तो सबसे पहले आपको हमेशा डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करना होगा, यानी कि यहाँ पर जो है जो सारणिक ज्ञात करेंगे आप उस आव्यूह का, तभी यहाँ पर आपको ये पता चल पाएगा कि इस आव्यूह का जो है इनवर्स निकलेगा या नहीं निकलेगा। इसके अलावा जब आपको सारणिक पढ़ाया गया था तो वहाँ पर कुछ पॉइंट और भी बताए गए थे। एक बार फिर से ध्यान दीजिए, आपको वहाँ पर दो परिभाषाएं बताई गई थी। एक आपको बताई गई थी अव्युत्क्रमणीय आव्यूह की, एक दूसरी बताई गई थी आपको व्युत्क्रमणीय आव्यूह की, व्युत्क्रमणीय, और एक बताया गया था आपको अव्युत्क्रमणीय, व्युत्क्रमणीय और इसके अलावा अव्युत्क्रमणीय आव्यूह। इनके बारे में आपको सबसे पहले शुरुआत में ही बताया गया था। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इनके बारे में आपको बताया गया था व्युत्क्रमणीय आव्यूह वो होता है जहाँ पर determinant of A is not equal zero होता है, और जहाँ पर determinant of A is equal zero होता है वहाँ पर जो आव्यूह होगा उससे बोला जाएगा अव्युत्क्रमणीय आव्यूह। यानी कि अगर आपको कोई आव्यूह दिया गया है, यहाँ पर जो है ए आपको एक आव्यूह दे दिया गया है एन गुणे एन कोटि का, तो अगर आप यहाँ पर डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करते हैं और उसका मान अगर जीरो के बराबर नहीं आ रहा है तो यहाँ पर जो आव्यूह होगा उसे बोला जाएगा व्युत्क्रमणीय आव्यूह। लेकिन अगर आपने यहाँ पर डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात किया और उसका मान जीरो आ गया तो उससे क्या बोला जाएगा, उससे बोला जाएगा अव्युत्क्रमणीय आव्यूह। ये दो पॉइंट आपको शुरुआत में ही बताए गए थे, लेकिन यहाँ पर भी आप लोग ये दो डेफिनेशन यहाँ पर याद रखिएगा, कभी-कभी इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ये दो पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा।
अब यहाँ पर जो हम लोग Exercise 4.5 के जो क्वेश्चन है वो सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, यहाँ पर लिखा है प्रश्न नंबर एक और दो में प्रत्येक आयु का सहखंडज यानी कि आपको एडजॉइंट ज्ञात करना है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये जो है आपको एक आयु दिया गया, आपको इसका जो है यहाँ पर क्या ज्ञात करना है, सहखंडज ज्ञात करना है। और आप सभी लोग जानते हैं सहखंडज ज्ञात करने के लिए सबसे पहले आपको सहगुणनखंड पता होने चाहिए। तो अब ध्यान दीजिए, सहगुणनखंड जिसे आपको बताया गया है ए आई जे बराबर क्या होता है, यहाँ पर जो है माइनस वन की पावर आई प्लस जे और इसके अलावा एम आई जे ये होता है। ये फॉर्मूला जो है आप लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर अब इसी फॉर्मूले का यूज करके जो हम लोग सबसे पहले सहगुणनखंड ज्ञात करेंगे। तो अब ध्यान दीजिए, जब सहगुणनखंड आप ज्ञात करेंगे यहाँ पर, तो जैसे कि ये दिया गया है, आपको सबसे पहले ज्ञात करना होगा ए वन वन यानी कि सबसे पहले अवयव का सहखंड। तो अब ध्यान दीजिए, सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर कितना है, माइनस वन की पावर ध्यान दीजिए आई प्लस जे होता है, आई जे था तो उसी प्रकार से वन वन यानी कि वन प्लस वन इतना आएगा। इसके बाद एम आई जे ये आपका होता है उपसारणिक। तो जिस अवयव का आप उपसारणिक ज्ञात कर रहे हैं उससे होकर जाने वाली रो और उससे होकर जाने वाले स्तंभ को छोड़ देना है, जो शेष बचेगा वो आपका होता है उपसारणिक। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, फोर। अब ध्यान दीजिए माइनस वन की पावर कितना आएगा, टू, यानी कि पावर सम है तो इसका मान धन हो जाएगा यानी कि धनात्मक हो जाएगा, और इसमें धनात्मक संख्या से गुणा करेंगे तो मान कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। इस प्रकार से ये आएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए आप ज्ञात करेंगे ए वन टू, तो अब ध्यान दीजिए माइनस वन की पावर वन प्लस टू। अगर आप डायरेक्ट कर सकते हैं तो डायरेक्ट लिख दीजिए, यहाँ पर ये बार बार आपको फार्मूला यूज करने की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ पर मुझे आपको समझाना है इसलिए मैं हर बार फार्मूला यूज करता हूँ। तो इस प्रकार से हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए वन टू आपने लिया है, तो अब की बार आप यहाँ पर जो है दूसरे अवयव के लिए ज्ञात कर रहे हैं, यानी कि इसके लिए आपको ज्ञात करना है। तो अब इससे जाने वाली रो और इससे जाने वाला स्तंभ, इसको आप छोड़ दीजिए, कितना बचा तीन, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा तीन। अब ध्यान दीजिए माइनस वन की पावर दो प्लस एक कितना हुआ तीन, विषम संख्या है तो इसका मान माइनस में आएगा और माइनस का गुणा आप इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए आप यहाँ पर ज्ञात करेंगे ए टू वन। अब ध्यान दीजिए अगर यहाँ पर हम लोग इसकी बात करें तो यहाँ पर अब जो है हम लोग इस अवयव का ज्ञात कर रहे हैं। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिखेंगे माइनस वन की power two plus one into, अब ध्यान दीजिए इसका जब आप उपसारणिक ज्ञात करेंगे तो ये गया और ये गया, इसको छोड़ देना, कितना बचा दो।
ये इतना आ जाएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए दो एक तीन, पावर में तीन आया, विषम संख्या है तो इसका मान माइनस में आएगा, माइनस से इसमें गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का दो हो जाएगा। इसी तरीके से अब यहाँ पर आप ज्ञात करेंगे ए टू टू, ये हो जाएगा माइनस वन की पावर टू प्लस टू, यहाँ पर ये पावर वाली संख्या हमेशा इससे लिखी जाती हैं। इसके बाद ध्यान दीजिए अब यहाँ पर जो है इतना हो गया। अब यहाँ पर हम लोग इस अवयव के लिए ज्ञात करेंगे तो इससे जाने वाला कॉलम और स्तंभ छोड़ दीजिए, कितना बचा वन, यहाँ पर आ जाएगा वन। अब ध्यान दीजिए पावर में कितना आएगा फोर, यानी कि सम संख्या है, सम है तो इसका मान प्लस में ही आएगा, ये इतना आएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिए ये जो है आपने क्या ज्ञात कर लिया, सहगुणनखंड। तो अब आपको यहाँ पर सहगुणनखंडों से बना एक आव्यूह ज्ञात करना है। तो आव्यूह के लिए आपको बताया गया था, ध्यान दीजिए यहाँ पर आप लिख सकते हैं सहखंड का आव्यूह। तो सहखंड का जो आव्यूह बनेगा, सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर कितना आया था फोर, फिर इसके बाद माइनस थ्री, यहाँ पर ध्यान दीजिए माइनस का टू, यहाँ पर कितना आया वन, इतना हो गया। अब आपको ज्ञात क्या करना है, यहाँ पर सहखंडज ज्ञात करना है। तो अब आप लिख सकते हैं सहखंडज बराबर। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर ये जो आव्यूह आया है इसका आपको यहाँ पर परिवर्त आव्यूह लिखना होगा, यानी कि इससे आप मान लीजिए क्या सी, इतना आप मान लीजिए। तो यहाँ पर सहखंडज ज्ञात करने के लिए सी की पावर क्या ज्ञात करना होगा आपको टी, इस प्रकार से। तो ध्यान दीजिए इसकी जो पहली रो है इसे कॉलम बना दीजिए फोर माइनस थ्री, ये दूसरी रो है इसे दूसरा कॉलम बना दीजिए माइनस टू वन, ये यहाँ पर जो है इसका सहखंडज हो जाएगा। इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है सहखंडज या फिर इससे आप बोल सकते हैं एडजॉइंट ऑफ ए लिख दीजिए, यानी कि यहाँ पर जो है ये जो आव्यूह दिया गया था इसका जो है यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, सहखंडज हो जाएगा। यानी कि इससे आप चाहे तो यहाँ पर जो है आव्यूह ए मान सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पर। तो ये जो है यहाँ पर आव्यूह ए का आपका एक सहखंडज हो जाएगा। इस प्रकार से आपको ज्ञात करना रहेगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल था क्योंकि इसमें ध्यान दीजिए दो गुणे दो कोटि का एक आव्यूह दिया गया था, फोर ही अवयव थे। लेकिन अब आगे ध्यान दीजिए, तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू, ये जो दिया गया आपको, सबसे पहले तो आप इससे जो है यहाँ पर मान लीजिए ए के बराबर, ये आप मान लीजिए ये आपको यहाँ पर एक आव्यूह दिया गया तीन गुणे तीन कोटि का। अब आपको सबसे पहले यहाँ पर ज्ञात करने हैं सहगुणनखंड। इसके लिए आपको फॉर्मूला बता दिया गया है ए आई जे बराबर माइनस वन की पावर आई प्लस जे, इसके अलावा एम आई जे, इतना होता है। ये फॉर्मूला आप सभी को बताया गया है। तो यहाँ पर जो है आई जे, इतना हो गया। इसी फार्मूले का यूज़ करके हम लोग ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर आप ज्ञात करेंगे ए वन वन। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको समझना है क्योंकि ये तीन गुणे तीन कोटि का आव्यूह आपको दिया गया। तो जब आप ए वन वन ज्ञात करेंगे तो कैसे आपको ज्ञात करना है, सबसे पहले ध्यान दीजिए वन वन का मतलब यहाँ पर जो आपको पहली पंक्ति और पहला स्तंभ छोड़ना है। अब पहली पंक्ति और पहला स्तंभ ये आपको छोड़ देना है। कितना बचा ध्यान दीजिए यहाँ पर ये बचा, इसका आप गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तीन एक कम तीन। इसके अलावा ध्यान दीजिए इधर करेंगे जीरो गुणे पाँच तो कितना आएगा जीरो, इतना आया। लेकिन अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो चिन्ह लगेंगे वो इस फॉर्मूले के अनुसार लगेंगे। तो कितना है वन वन, इसका मतलब आप लिख सकते हैं माइनस वन की पावर टू, इस तरीके से लिख सकते हैं। तो यहाँ पर कितना आएगा ध्यान दीजिए तीन, क्योंकि माइनस वन की पावर टू ये एक सम संख्या है। इस तरीके से आप यहाँ पर ज्ञात करेंगे। इसी तरीके से ध्यान दीजिए अगला हो जाएगा ए वन टू। अब आपको ये ज्ञात करना है। अब की बार ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है वन टू, वन टू का मतलब पहली पंक्ति और दूसरा स्तंभ आपको छोड़ना है। पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ ये गया। अब ध्यान दीजिए इसका आपको इधर गुणा करना तो ये हो जाएगा दो एक कम दो, इतना हो गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए पाँच दूनी दस, यहाँ पर होगा माइनस, लेकिन जब इनका गुणा करेंगे पाँच दूनी दस तो ये भी माइनस में आएगा, तो ये बदल जाएगा आपका प्लस में, इतना हो गया। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर वन टू दिया गया तो वन टू का मतलब जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, पावर में यहाँ पर थ्री आएगा और माइनस वन की पावर थ्री का मतलब ध्यान दीजिए विषम संख्या है, इसलिए इसका मान आपका माइनस में आ जाएगा। तो इससे आप लिख सकते हैं दस और दो बारह, ये आ जाएगा आपका माइनस का बारह। ये चीज़ें मैं डायरेक्ट लिखूंगा क्योंकि यहाँ पर फार्मूला लिखा है, इसी फार्मूले का यूज़ किया जा रहा है, ये अब आपको समझ लेना है। इतना आ जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए अगला आप यहाँ पर ज्ञात करेंगे ए वन थ्री। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जब ज्ञात करेंगे तो अब की बार जो है यहाँ पर ध्यान दीजिए वन थ्री यानी कि पहली पंक्ति और तीसरा स्तंभ ये छोड़ देना है। इसका आप गुणा करिए, दो गुणे जीरो करेंगे तो इसका मान जीरो आ जाएगा। फिर ध्यान दीजिए तीन गुणे दो करेंगे तो तीन दूनी छः, ये आपका माइनस का छः आएगा, तो माइनस छः करेंगे तो ये प्लस का छः हो जाएगा, इतना हुआ। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए वन और थ्री इनका जोड़ कितना आ जा रहा है, सम आ रहा है। अगर सम आए तो इसका मान समझ लीजिए आपको प्लस में होगा। बस यही चीज़ें आप देखना है। यहाँ पर देखिए दो एक कितना हुआ तीन, विषम है तो इसका मान माइनस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए एक और एक दो था तो इसका मान क्या हो गया सम। इसी तरीके से आपको डायरेक्ट लिख देना है, बस आपको इन दोनों का योग करना है। अगर ये सम है तो यहाँ पर प्लस लग जाएगा, अगर ये दोनों विषम है तो यहाँ पर माइनस लग जाएगा इस फॉर्मूले के अनुसार। अब आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है ये कितना आ जाएगा आपका छः आ जाएगा। इस तरीके से हम लोगों ने ये ज्ञात किया। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अब यहाँ पर हम लोग ज्ञात करेंगे ए टू वन।
अब इसके लिए ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर टू आ गया, टू का मतलब अब की बार पंक्ति दूसरी होगी और स्तंभ आपका पहला होगा, दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ, इसको आपको छोड़ देना है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर शायद एक अवयव आपका कट गया, यहाँ पर देखिए दो दिया गया था आपको, यहाँ पर जो है इसमें दो दिया गया था। तो अब ध्यान दीजिए सबसे पहले दूसरी पंक्ति और पहला स्तंभ आपको छोड़ देना है। तो बचा क्या, एक का गुणा एक में करेंगे तो ये आएगा आपका माइनस का एक। इसके बाद देखिए जीरो का गुणा दो में करेंगे तो ये आ जाएगा आपका जीरो। यहाँ पर देखिए दो और एक तीन, विषम संख्या आ रही है इसलिए इसका मान माइनस में लिख दीजिए। अब ध्यान दीजिए ये माइनस माइनस मिलके क्या हो जाएगा, प्लस का वन आ जाएगा। इसी तरीके से आप ज्ञात करेंगे ए टू टू, इसके लिए ध्यान दीजिए। अब यहाँ पर जो है अब की बार दूसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ छोड़ना है, एक का गुणा आप एक में करेंगे तो ये एक आएगा। फिर इसके बाद ध्यान दीजिए दो का गुणा दो में करेंगे तो चार आएगा, लेकिन ये माइनस का दो दिया गया इसलिए माइनस चार आएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, इतना है। यहाँ पर देखिए दो प्लस दो ये आपका सम है, यहाँ पर जोड़ेंगे तो, तो इसलिए इसका मान प्लस में ही आएगा, ये पाँच हो जाएगा। इसके बाद आप ज्ञात करेंगे ए टू थ्री, इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इसमें क्या करना है, अब की बार यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें शायद आपको तीन दिया गया था, हम्म, यहाँ पर दिया गया आपको तीन, तो यहाँ पर जो है ये हो जाएगा आपका थ्री। अब देखिए यहाँ पर टू थ्री दिया गया, इसका मतलब जो है दूसरी पंक्ति और तीसरा स्तंभ अब की बार छोड़ना है, ये आपको छोड़ देना है। इसका गुणा करेंगे तो एक गुणे जीरो ये जीरो आ जाएगा। फिर ध्यान दीजिए दो एक कम दो, यहाँ पर जब गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि प्लस का दो आएगा, तो यहाँ पर आप दो लिख दीजिए। अब इतना हो गया, इन दोनों का योग देखिए तीन दो पाँच विषम आ रहा है, यहाँ पर माइनस लगा दीजिए। यहाँ पर देखिए माइनस माइनस मिलके प्लस का दो हो जाएगा, इतना हो गया। अब इसके बाद आप लोग ज्ञात करेंगे ए थ्री वन। अब यहाँ पर हम लोग तीसरी पंक्ति में आ चुके हैं। चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको दिया गया था फाइव। अब की बार आपको तीसरी पंक्ति और पहला स्तंभ छोड़ना है, तीसरी पंक्ति और पहला स्तंभ, इससे आप छोड़ दीजिए। तो यहाँ पर जब इससे आप छोड़ देंगे तो ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है ये हो जाएगा पाँच एक कम पाँच माइनस का तीन दूनी छः, इतना हो गया। यहाँ पर देखिए तीन और एक चार, ये सम आ रहा है तो इसका मान प्लस में ही रहेगा। छः और पाँच कितना हो जाएगा, माइनस का ग्यारह। बस याद रखिएगा इनके आगे जो चिन्ह लगाया जा रहा है वो इन दोनों को जोड़ना है, अगर ये सम है तो प्लस, अगर विषम है तो माइनस। अब ध्यान दीजिए अगला हो जाएगा ए थ्री टू, इतना। अब इसमें आप ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है आपको दिया गया है दो, इतना हो गया। अब की बार यहाँ पर ध्यान दीजिए, तीसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ छोड़ना है, तीसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ, इसका गुणा करेंगे तो पाँच एक कम पाँच हो जाएगा, इसके अलावा दो दूनी चार हो जाएगा, तीन और दो पाँच आ रहा है, विषम संख्या इसलिए यहाँ पर माइनस लग जाएगा, पाँच से चार घटाएंगे तो एक आएगा और ये यहाँ पर होगा माइनस का एक। फिर इसके बाद आप ज्ञात करेंगे थ्री थ्री। अब की बार देखिए यहाँ पर इतना हो गया, यहाँ पर दिया गया था आपको जीरो। अब की बात तीसरी पंक्ति और तीसरा स्तंभ ही छोड़ना है, तीसरी पंक्ति और तीसरा स्तंभ छोड़ दीजिए, तीन एक कम तीन आएगा, फिर माइनस लगाइए, इसका गुणा करेंगे तो दो एक कम दो, ये माइनस का दो आएगा आपका, तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस का दो, इतना हुआ। तीन और तीन छः होगा तो ये प्लस में आएगा, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसको जोड़ दीजिए आप, ये आ गया पाँच, इतना। अब यहाँ पर जो हम लोगों ने सहगुणनखंड ज्ञात कर लिए हैं, तो अब आपको यहाँ पर जब सहगुणनखंड मिल गया तो आप चाहे तो यहाँ पर जो है इन सभी गुणनखंडों से बना एक आवयव ज्ञात कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं सहगुणनखंड गुणनखंडों से बना आवयव, तो सहगुणनखंडों से बना आवयव इससे आप लिख सकते हैं सी से। अब ध्यान दीजिए, सबसे पहले यहाँ पर इससे बना आवयव हम लोग लिखेंगे, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए आपको पहला अवयव दिया गया थ्री, फिर इसके बाद है माइनस का ट्वेल्व, फिर दिया गया है सिक्स, इतना हो गया। फिर ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा वन, इसके बाद हो जाएगा फाइव, फिर यहाँ पर दिया गया टू, इतना हो गया। फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए माइनस का एलेवन, माइनस का वन और फिर आपको दिया गया है फाइव। तो ये जो है यहाँ पर हम लोगों ने सह गुणनखंडों से बना आवयव ज्ञात कर लिया है। अब आपको ज्ञात करना है यहाँ पर एडजॉइंट, यानी कि आप लिख सकते हैं एडजॉइंट ऑफ ए बराबर क्या होता है सी की पावर टी। अब ध्यान दीजिए जो यहाँ पर हम लोगों ने सी ज्ञात किया है इसका परिवर्त आवयव ज्ञात करिए। देखिए पहली रो है, इसे पहला कॉलम बना दीजिए थ्री माइनस ट्वेल्व और सिक्स, ये दूसरी रो है इसे दूसरा कॉलम बना दीजिए वन फाइव टू। इसी प्रकार से ध्यान दीजिए तीसरी रो है तीसरा कॉलम बना दीजिए माइनस का इलेवन माइनस का वन और यहाँ पर हो जाएगा फाइव। ये यहाँ पर जो है इसका आंसर आ गया। इस तरीके से आप एडजॉइंट यानी कि सहखंडज जो है ज्ञात करेंगे। सबसे पहले याद रखिएगा जो भी आव्यूह आपको दिया जाएगा उसके सहगुणनखंड आपको ज्ञात करने हैं, फिर सहगुणनखंडों से बना आव्यूह आपको ज्ञात कर लेना है और फिर आप उसका जब परिवर्त आव्यूह ज्ञात करेंगे तो आपको मिल जाएगा सहखंडज यानी कि एडजॉइंट ऑफ ए। इस तरीके से आपको सॉल्व करना रहेगा। इसके बाद ध्यान दीजिए।
यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें दिया गया प्रश्न नंबर तीन और चार में सत्यापित कीजिए। ए एडजॉइंट ए दिया गया आपको, इसके अलावा एडजॉइंट ए इंटू ए, इसके अलावा determinant of A into I, जो अभी आपको यहाँ पर जो है सहखंडज का एक गुणधर्म बताया गया था, तो इसको आपको यहाँ पर सत्यापित करना है, यानी कि ये चीज़ आपको यहाँ पर सिद्ध करनी है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, आपको यहाँ पर ये दिया गया है, आप इसमें मान लीजिए, इससे ही आप मान लेंगे यहाँ पर ए के बराबर इतना हो गया। तो सबसे पहले आपको पता है यहाँ पर आपको ज्ञात करना रहता है सहगुणनखंड। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले आप ज्ञात करेंगे ए वन वन। अब यहाँ पर मैं डायरेक्ट लिखूंगा, ध्यान दीजिए यहाँ पर पहली रो और पहला कॉलम आपको छोड़ देना है। पहली रो और पहला कॉलम जो छोड़ेंगे तो कितना बचेगा, माइनस का सिक्स। इन दोनों को जोड़ना है, एक और एक कितना है दो, अगर सम होगा तो इसका चिन्ह यहाँ पर ध्यान दीजिए प्लस रहेगा। प्लस का मतलब यहाँ पर अलग से आपको प्लस लगाना, तो पहले से माइनस है तो ये वही रहेगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए अब आप ज्ञात करेंगे ए वन टू, जब इससे आप ज्ञात करेंगे तो अब की बार ध्यान दीजिए पहली रो और दूसरा वाला कॉलम छोड़ना है, कितना आएगा माइनस का फोर, ये इतना हो गया। अब ध्यान दीजिए दो और एक कितना हो गया तीन, यानी कि विषम संख्या है, विषम संख्या तो यहाँ पर माइनस लगेगा और ये माइनस अब किसमें बदल जाएगा, प्लस में बदल जाएगा। ये चीज़ें याद रखनी है। इतना हो गया। अब इसके बाद आप यहाँ पर ज्ञात करना चाहें तो अब ज्ञात करेंगे ए टू वन। इसके लिए ध्यान दीजिए दूसरी पंक्ति और पहला स्तंभ छोड़ना है, तो दूसरी पंक्ति और पहला स्तंभ छोड़ेंगे तो कितना आएगा तीन। यहाँ पर ध्यान दीजिए दो और एक कितना हुआ तीन, विषम संख्या है तो यहाँ पर माइनस लगा दीजिए। इसके अलावा ध्यान दीजिए ए टू टू, यहाँ पर ध्यान दीजिए दूसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ छोड़ेंगे, जब दूसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ छोड़ेंगे तो कितना आएगा दो, यहाँ पर दो और दो चार रहेगा तो सम संख्या है, इसका मान यहाँ पर प्लस में ही रहेगा। ये इतना हुआ, यानी कि यहाँ पर हम लोगों ने क्या ज्ञात किया, सह गुणनखंड ज्ञात किए। तो अब अगर आप यहाँ पर जो है सह गुणनखंडों से बना एक आव्यूह ज्ञात करिए तो इसे आप ऐसा लिख सकते हैं, ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा माइनस का सिक्स, इसके अलावा फोर, फिर इसके बाद माइनस का थ्री और फिर यहाँ पर हो जाएगा टू, इतना हो गया। तो अब आपको ये जब मिल गया तो अब आप ज्ञात करेंगे यहाँ पर एडजॉइंट ऑफ ए बराबर कितना हो जाएगा सी की पावर टी। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो अभी हम लोगों ने सी ज्ञात किया था इसकी ध्यान दीजिए पहली रो है, इसे पहला कॉलम बना दीजिए माइनस सिक्स, यहाँ पर हो जाएगा फोर, ये आपका ध्यान दीजिए यहाँ पर दूसरी रो है, इसे दूसरा कॉलम बना दीजिए माइनस थ्री टू, इतना। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो हम लोगों ने एडजॉइंट ए ये ज्ञात कर लिया है। तो अब ध्यान दीजिए सबसे पहले यहाँ पर आपको एडजॉइंट ए पता चल गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है इसमें आपको ज्ञात करना है डिटर्मिनेंट ऑफ ए। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, अगर आपको यहाँ पर जो है डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करना है तो कैसे ज्ञात करेंगे। डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करने के लिए इसका गुणा इधर और इसका गुणा इधर, तो ध्यान दीजिए छः दूनी कितना होगा, यहाँ पर आएगा माइनस का बारह। फिर इसके बाद ध्यान दीजिए इतना हुआ, इसका गुणा करेंगे तो चार तीन बारह, ये माइनस का बारह आया, तो जब माइनस बारह यहाँ पर रखेंगे तो ये प्लस का बारह हो जाएगा, यानी कि इसका मान कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ये आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए मिल गया। अब ध्यान दीजिए सबसे पहले यहाँ पर क्या दिया गया था, ए एडजॉइंट ए आपको ज्ञात करना है। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आप ज्ञात करिए ए एडजॉइंट ए, इतना आपको यहाँ पर ज्ञात करना था सबसे पहले। तो अब ध्यान दीजिए ए का मान आपको ये दिया गया है, यहाँ पर आप मान रखिए, ये हो जाएगा टू, इसके अलावा दिया गया है थ्री, फिर है माइनस फोर और माइनस सिक्स, इतना हो गया, ये ए का मान हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर हम लोग एडजॉइंट ए का मान रखेंगे, ये वाला, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा माइनस का सिक्स, माइनस का थ्री, फोर, टू, इतना हो गया। अब इसका जो हम लोग यहाँ पर गुणा करने वाले हैं, गुणा करना आपको आव्यूह का सबसे पहले बताया गया था आव्यूह में। तो अब ध्यान दीजिए पहले हम लोग इस कॉलम से इस रो में गुणा करेंगे, तो ये हो जाएगा छः दूनी बारह, यहाँ पर आएगा माइनस का बारह, फिर चार से इसमें गुणा करेंगे तो चार तीन बारह, ये हो जाएगा प्लस का बारह। यहाँ पर हम लोगों ने पहले कॉलम से किया, अब दूसरे कॉलम से करना है तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः, माइनस का छः, फिर दो तिहाई छः, ये हो जाएगा आपका प्लस का छः। इसी प्रकार से ध्यान दीजिए यहाँ पर अब दूसरी रो में गुणा करना है तो ये हो जाएगा छः चौको चौबीस, माइनस माइनस प्लस, फिर इसका गुणा करेंगे तो छः चौको चौबीस, यानी कि माइनस का चौबीस आ जाएगा। अब दूसरे वाले कॉलम से करेंगे तो तीन चौक बारह, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए दो छंग बारह, इतना आ गया। इसका मतलब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है ए एडजॉइंट ए बराबर, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कैंसिल होगा, ज़ीरो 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 ज़ीरो, इतना आ जाएगा। ये यहाँ पर आ गया। इससे आप मान सकते हैं समीकरण नंबर फर्स्ट। इस तरीके से हम लोगों ने ये ज्ञात किया। इसके अलावा ध्यान दीजिए और क्या था यहाँ पर, एडजॉइंट ए इंटू ए दिया गया है। अब यहाँ पर जो है हम लोग ज्ञात करने वाले हैं एडजॉइंट ए और इसके अलावा ए, इस तरीके से।
तो सबसे पहले अब की बार आपको एडजॉइंट ए का मान रखना है, ये जो दिया गया था ये वाला मान यहाँ पर हम लोग रखेंगे, ये हो जाएगा माइनस का सिक्स माइनस का थ्री, फिर दिया गया है फोर टू, इतना हो जाएगा। अब ए का मान रखेंगे, ए का मान देखिए ये रखा गया था, ये वाला रख लेते हैं यहाँ पर टू थ्री, यहाँ पर हो जाएगा माइनस का फोर माइनस का सिक्स, इतना हुआ। यहाँ पर भी हमको गुणा करना है जैसे अभी हम लोगों ने किया था। तो अब ध्यान दीजिए जब यहाँ पर आप गुणा करेंगे तो सबसे पहले इस कॉलम से इस रो में गुणा करना है, तो ये हो जाएगा दो छंग बारह माइनस का बारह, यहाँ पर ध्यान दीजिए चार तीन बारह, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इतना आ गया। अब दूसरे कॉलम से करना है तो तीन छंग अट्ठारह, ये माइनस का अट्ठारह हो जाएगा। इसके बाद ध्यान दीजिए छः त्रिक अट्ठारह और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इतना आ गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए अब दूसरे रो में करेंगे तो दो चौको आठ, फिर इसके बाद चार दूनी आठ, ये माइनस में आ जाएगा। दूसरे कॉलम से करेंगे तो तीन चौक बारह, इसके बाद ध्यान दीजिए छः दूनी बारह, ये माइनस में आएगा तो माइनस का बारह, इतना हो गया। यानी कि यहाँ पर जो है एडजॉइंट ए इंटू ए बराबर जब हम लोग ज्ञात करेंगे तो देखिए ये कट जाएगा plus minus zero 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 zero, सभी में यही आएगा। ये यहाँ पर हो जाएगा समीकरण नंबर सेकंड। अब इसके बाद जो हम लोग यहाँ पर ज्ञात करेंगे डिटर्मिनेंट ऑफ ए और इनटू में आई। डिटर्मिनेंट ऑफ ए इसका मान जो है अभी हम लोगों ने ज्ञात किया था, डिटर्मिनेंट ऑफ ए आपका आया है जीरो, डिटर्मिनेंट ऑफ ए जो है ये हो जाएगा जीरो। इसके अलावा ध्यान दीजिए आई यहाँ पर एक तत्समक आव्यूह होता है, यानी कि इकाई आव्यूह, इसका मान होता है वन जीरो जीरो वन ऐसा। जब इन दोनों का गुणा करेंगे तो इसका भी मान ध्यान दीजिए, इसमें जब गुणा होगा तो जीरो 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 जीरो, सभी अवयव क्या हो जाएंगे जीरो। इसको आप मान सकते हैं समीकरण नंबर थर्ड। अब आप बता सकते हैं यहाँ पर समीकरण एक दो व तीन से इतना हो जाएगा। तो समीकरण एक दो तीन सभी में ध्यान दीजिए आर एच एस में सभी में जीरो आया है तीनों में, तो इसका मतलब एल एच एस भी बराबर होंगे, यानी कि ध्यान दीजिए इन तीनों के जो है आर एच एस बराबर हैं तो एल एच एस भी बराबर होंगे। तो यहाँ पर था ए एडजॉइंट ए, इसका मान जो है बराबर आया है एडजॉइंट ए इंटू ए के, और इसके अलावा determinant of A into I के, इन सभी का मान जो है कितना आया है जीरो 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 इतना। यही जो है आपको यहाँ पर सिद्ध करना था।
इस तरीके से आप यहाँ पर इसे सिद्ध करेंगे, कोई समस्या नहीं है। बस जब पेपर में आएगा तो वहाँ पर आपके अंक बदलेंगे। हो सकता है आव्यूह जो दिया गया है वो यहाँ पर दो गुणे दो की जगह पे तीन गुणे तीन कोटि का आव्यूह दे दिया जाए। बस आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझना है, कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे कि ध्यान दीजिए, मान लीजिए यहाँ पर कितना था, दो गुणे दो था। अगर आपको तीन गुणे तीन कोटि का दिया गया होता तो जैसे यहाँ पर हम लोगों ने ज्ञात किया A one one, A one two, फिर इसी तरीके से ए वन थ्री, जैसे भी हम लोगों ने इसके पहले ज्ञात किया है सह गुणनखंड, उसी तरह से सह गुणनखंड ज्ञात करना, फिर उससे बना आपको आव्यूह बनाना है और फिर उसकी सहायता से क्या ज्ञात कर लेना है, सहखंडन। जब आपको एडजॉइंट ए मिल जाएगा, यानी कि एडजॉइंट ए ज्ञात करना भी आपको बताया गया है, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर जो है इसी में गुणा करना है। जैसे गुणा करते हैं हम लोग आव्यूह का, जो आपको आव्यूह का गुणा करना पहले ही बताया जा चुका है, उसी तरीके से आपको करना रहेगा। तो जो इसका अगला क्वेश्चन दिया गया यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें भी आपको वही सिद्ध करना है, यानी कि यहाँ पर सबसे पहले आप ज्ञात करेंगे ए एडजॉइंट ए, इतना आपको ज्ञात करना है। इसके लिए आपको एडजॉइंट ए ज्ञात करना है, जो आपको बताया गया है कि अगर तीन गुणे तीन कोटि का आव्यूह दिया गया तो आप एडजॉइंट ए कैसे ज्ञात करेंगे। इसके लिए आपको क्वेश्चन नंबर दो देखना है। क्वेश्चन नंबर दो में आपको बताया गया है कि एडजॉइंट ए जो है आप कैसे ज्ञात करेंगे। जब ये ज्ञात हो जाए तो फिर आपको इन सभी का गुणा करना है। पहले आप इसका गुणा करेंगे, फिर आप इसके बाद जो यहाँ पर एडजॉइंट ए का गुणा करेंगे यहाँ पर इससे, और फिर लास्ट में आप determinant of A into I करेंगे। अब की बार जो आई यूज होगा वो तीन गुणे तीन कोटि का होगा, यानी कि इस क्रम में आप यहाँ पर आई का मान अब की बार जो है वो यूज करेंगे, क्योंकि तीन गुणे तीन कोटि का वो है। तो ये अब आपका एच डब्ल्यू है। अब इससे जो है आप लोग स्वयं हल करेंगे। बाकी जब आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा तो वहां पर इसका सॉल्यूशन भी दे दिया जाएगा, आप चेक भी कर सकते हैं बाद में अगर किसी को कोई समस्या आ रही है तो। इसके बाद ध्यान दीजिए, अब इसके बाद ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर पाँच से लेकर ग्यारह में दिए गए प्रत्येक आव्यूहों के व्युत्क्रम जिनका अस्तित्व हो ज्ञात कीजिए। व्युत्क्रम का मतलब आपको यहाँ पर जो है अब ए इनवर्स ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है आपको यहाँ पर? ए इनवर्स ज्ञात करना है। और आगे लिखा है जिनका अस्तित्व हो। अस्तित्व के लिए आपको बताया गया था अगर आप डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करते हैं और डिटर्मिनेंट ऑफ ए का मान जो है ज़ीरो नहीं आता है तो यहाँ पर जो है फिर ए इनवर्स का अस्तित्व होगा। तो आप सबसे पहले डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करिए। अगर ये जीरो के बराबर नहीं आ रहा तभी ए इनवर्स ज्ञात होगा, नहीं तो आप बता सकते हैं यहाँ पर कि ए इनवर्स का अस्तित्व नहीं है। अगर आपने डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात किया और इसका मान क्या जीरो, तो डायरेक्ट आपको इसके नीचे लिख देना है सीधे कि ए इनवर्स का अस्तित्व नहीं है, बस आपको क्वेश्चन वहीं पर छोड़ देना है। लेकिन अगर आपने सॉल्व किया और उसका मान जीरो नहीं आया, कुछ भी आ गया, माइनस में आ गया, प्लस में आ गया, तो फिर आपको आगे ए इनवर्स ज्ञात करना है। तो यहाँ पर बताया गया है कि क्वेश्चन नंबर फाइव से इलेवन तक में, तो यहाँ पर मैं आपको दो क्वेश्चन बताऊंगा, यानी कि एक मैं आपको दो गुणे दो कोटि के आव्यूह में बताऊंगा कैसे ए इनवर्स ज्ञात करते हैं, और इसके अलावा एक तीन गुणे तीन कोटि के आव्यूह के लिए ए इनवर्स ज्ञात करना बताऊंगा। बाकी के जो क्वेश्चन होंगे वो सेम टू सेम आपको करने रहेंगे। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव, ये जो आपको दिया गया है सबसे पहले क्वेश्चन नंबर पाँच, तो इसमें ध्यान दीजिए आप इससे जो है मान सकते हैं यहाँ पर कि माना ए बराबर, यानी कि ये जो आयु दिया गया इसे आप ए के बराबर मान लीजिए दो माइनस दो, फिर यहाँ पर है चार, इसके अलावा तीन, इतना आपको दिया गया है। तो सबसे पहले आप ज्ञात करिए डिटर्मिनेंट ऑफ ए। देखिए यहाँ पर तीन दूनी छः, इसके बाद माइनस लगाएंगे, यहाँ पर हो जाएगा चार दूनी आठ, यहाँ पर ध्यान दीजिए तीन दूनी छः हुआ, फिर कितना हुआ चार दूनी आठ। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है ये आ रहा है चार दूनी आठ और ये माइनस में आएगा तो ये प्लस हो जाएगा, आठ और छः मिलके कितना हो जाएगा चौदह। तो अब बता सकते हैं इज नॉट इक्वल ज़ीरो, यानी कि ये जो है यहाँ पर ज़ीरो के बराबर नहीं आया, इसका मतलब यहाँ पर जो है ए इनवर्स का अस्तित्व है, ए इनवर्स का अस्तित्व है। अगर मान लीजिए यहाँ पर ये जीरो आ जाता तो डायरेक्ट आपको यहीं पर लिख देना था कि ए इनवर्स का जो है अस्तित्व नहीं है, तो यहाँ पर जो है ए इनवर्स का अस्तित्व है। तो अब आपको ए इनवर्स ज्ञात करना है। ए इनवर्स ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए सबसे पहले आपको इसके सहगुणनखंड ज्ञात करने हैं, यानी कि आप ज्ञात करिए ए वन वन। ध्यान दीजिए पहली रो और पहला कॉलम छोड़िए, ये पहली रो और पहला कॉलम छोड़ेंगे तो कितना आएगा तीन, ये हो गया। एक और एक जोड़ेंगे तो सम, सम रहेगा तो बताया गया इसका चिन्ह यहाँ पर प्लस रहेगा। इसी प्रकार से आप ज्ञात करेंगे ए वन टू। अब ध्यान दीजिए जब ए वन टू ज्ञात करेंगे तो अब की बार पहली पंक्ति और दूसरा स्तंभ, पहली पंक्ति और दूसरा स्तंभ जब छोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा चार, इतना हो गया। अब ध्यान दीजिए दो और एक कितना हुआ तीन, विषम है तो यहाँ पर माइनस लग जाएगा फार्मूले के अनुसार सह गुणनखंड के। इसके अलावा ध्यान दीजिए ए टू वन ज्ञात करेंगे, अब की बार दूसरी पंक्ति और पहला स्तंभ, दूसरी पंक्ति और पहला स्तंभ छोड़ेंगे तो कितना आएगा माइनस का दो, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए दो और एक कितना हुआ तीन, विषम संख्या है तो यहाँ पर माइनस लग जाएगा तो ये क्या हो जाएगा प्लस। इसके अलावा आप ज्ञात करेंगे ए टू टू, तो अब ध्यान दीजिए अब की बार दूसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ छोड़ेंगे कितना आएगा दो आएगा, यहाँ पर इन दोनों का योगफल भी सम संख्या तो इसका भी चिन्ह प्लस में रहेगा। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है अब आप इन सहगुणनखंडों से बना आव्यूह ज्ञात कर सकते हैं, यानी कि C बराबर ध्यान दीजिए ये हो जाएगा आपका थ्री माइनस फोर, फिर यहाँ पर हो जाएगा टू और फिर इसके बाद टू। क्रम याद रखिएगा बस, सबसे पहले ए वन वन, फिर ए वन टू, फिर इसके बाद ए टू वन और फिर ए टू टू, इतना हो गया। ये आपको सी मिल गया। तो जब आपको सी मिल गया है तो अब आप यहाँ पर जो है ज्ञात कर सकते हैं सहखंडज, यानी कि एडजॉइंट ऑफ ए बराबर होता है सी की पावर टी, यानी कि जो सी ज्ञात किया इसका परिवर्त आव्यूह, परिवर्त आव्यूह ज्ञात करेंगे तो ध्यान दीजिए ये पहली रो है, इसे पहला कॉलम बना दीजिए थ्री माइनस फोर, यहाँ पर ध्यान दीजिए दूसरी रो है, इससे आप दूसरा कॉलम बना दीजिए टू टू, इतना हो गया। इस तरीके से यहाँ पर ये एडजॉइंट ए आ गया। अब आपको ज्ञात करना है ए इनवर्स, तो आपको फार्मूला बताया गया है ए इनवर्स बराबर होता है वन बटे डिटर्मिनेंट ऑफ ए, इसके अलावा एडजॉइंट ऑफ ए, ये आपको बताया जा चुका है। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा वन बटे डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आया था चौदह, यहाँ पर हो जाएगा चौदह, इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा थ्री टू, यहाँ पर हो जाएगा फोर और टू, तो ये इतना आ गया। तो ये यहाँ पर जो आया ये आपका ए इनवर्स हो जाएगा। आप चाहे तो इस चौदह से यहाँ पर इन सभी अवयवों को भाग भी कर सकते हैं, यानी कि तीन बट्टे चौदह, दो बट्टे चौदह, इस प्रकार लेके यहाँ पर भाग भी कर सकते हैं, या फिर इतने पे छोड़ दीजिए, यही जो है यहाँ पर इसका आंसर हो गया। तो ये आपको यहाँ पर जो है तरीका याद रखना है। सबसे पहले आपको इसमें क्या करना है, ध्यान दीजिए, डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करना है। अगर इसका मान जीरो के बराबर नहीं होगा तभी ए इनवर्स का अस्तित्व होगा। फिर आपको सह गुणनखंड ज्ञात करने हैं, फिर आपको उस सह गुणनखंड से बना अवयव ज्ञात करना है, फिर आपको क्या ज्ञात करना है, एडजॉइंट ऑफ ए। जब ये मिल जाएगा तो फिर आपको ये फॉर्मूला लगा देना है, बस आपको यहाँ पर ए इनवर्स मिल जाएगा। इसी तरीके से आपको यहाँ पर जो है ये क्वेश्चन करना रहेगा। इसके बाद ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, सेम उसी प्रकार से आपको करना है, ये आपका एच डब्ल्यू हो जाएगा। अब इससे आपको करना है स्वयं। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ये आपको तीन गुणे तीन कोटि का अवयव दे दिया गया है। तो सबसे पहले उसी प्रकार से ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर मान लीजिए कि माना ए बराबर ये आपको आव्यूह दिया गया है वन ज़ीरो, यहाँ पर है वन, इसके अलावा ज़ीरो और ज़ीरो, फिर इसके बाद यहाँ पर है दो दो ज़ीरो, फिर दिया गया है यहाँ पर थ्री फोर और फाइव, इतना आपको दिया गया है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर ज्ञात करिए डिटर्मिनेंट ऑफ ए। अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए, आप सभी को पता है यहाँ पर कि सबसे पहले इसका क्रम जो होता है प्लस माइनस प्लस ये होता है। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर सबसे पहले वन ये हो जाएगा आपका। तो जब आप वन लेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए इससे जाने वाली यहाँ पर ये वाला स्तंभ और इससे जाने वाली रो ये आपको छोड़ना है। तो आपको गुणा करना है पाँच दूनी दस माइनस इसका गुणा करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए माइनस का दो लेना है, ये माइनस का दो हो जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए अब की बार यहाँ पर पंक्ति तो आपको यही छोड़नी है, लेकिन अब की बार आपको स्तंभ जो है यहाँ पर ये वाला छोड़ना रहेगा। यहाँ पर जो है अब की बार ये स्तंभ छोड़ना है। तो अब की बार ध्यान दीजिए इसका गुणा करेंगे ज़ीरो, इसका गुणा करेंगे ज़ीरो, इतना हो गया। अब इसके बाद प्लस थ्री हो गया। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर अब की बार जो है आपको ये वाला स्तंभ नहीं छोड़ना है, अब की बार आपको यहाँ पर जो है स्तंभ ये छोड़ना है। इसका गुणा करेंगे तो ज़ीरो माइनस इधर गुणा करेंगे ज़ीरो, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए बराबर ध्यान दीजिए दस एक कम दस हो गया। ये वाला भी आपका ज़ीरो हो जाएगा, ये वाला भी आपका ज़ीरो हो जाएगा, यानी कि आप बता सकते हैं इज नॉट इक्वल ज़ीरो, ये दस आया यानी कि ज़ीरो नहीं है। तो आप यहाँ पर बता सकते हैं इसमें कि ए इनवर्स का अस्तित्व है, ए इनवर्स का अस्तित्व है। इस तरीके से यहाँ पर आपको डिटर्मिनेंट ऑफ ए मिल गया है। अब यहाँ पर जो है आप ज्ञात करेंगे सहगुणनखंड, तो इसके लिए ध्यान दीजिए अब आपको यहाँ पर जो है इसमें ज्ञात करना है सहगुणनखंड। तो सबसे पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर हम लोग ज्ञात करेंगे ए वन वन। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर पहली पंक्ति और पहला स्तंभ आपको छोड़ देना है। तो पहली पंक्ति और पहला स्तंभ जब छोड़ेंगे तो ध्यान दीजिए पाँच दूनी दस माइनस इसका गुणा आप इधर करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए एक और एक कितना होगा, सम होगा, तो इसका चिन्ह प्लस ही रहेगा, ये आ गया। इसी तरीके से ध्यान दीजिए आप ज्ञात करेंगे ए वन टू। अब की बार ध्यान दीजिए पहली पंक्ति और ये दूसरा स्तंभ आपको छोड़ना है, इसका गुणा इधर करेंगे ज़ीरो, इधर गुणा करेंगे ज़ीरो, यानी कि ज़ीरो माइनस ज़ीरो बराबर कितना आ गया, ज़ीरो। अब कोई भी चिन्ह हो इससे फर्क नहीं पड़ेगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए ए यहाँ पर हो जाएगा वन थ्री। अब की बार देखिए पहली पंक्ति और ये वाला तीसरा स्तंभ छोड़ना है, इसका गुणा करेंगे आप तो ज़ीरो, फिर इसका गुणा करेंगे तो ज़ीरो, यहाँ पर भी ज़ीरो माइनस ज़ीरो बराबर कितना आ जाएगा, ज़ीरो, इतना हो गया इस तरीके से। अब यहाँ पर हम लोगों ने पहली पंक्ति के सभी अवयवों के जो है सहगुणनखंड ज्ञात कर लिए। अब दूसरी पंक्ति के ज्ञात करना है तो इससे आप लिखेंगे ए टू वन, दूसरी पंक्ति छोड़ना है आपको और पहला स्तंभ, तो देखिए दूसरी पंक्ति छूट जाएगी और पहला स्तंभ, तो इस पाँच का गुणा आपको दो में करना है, पाँच दूनी दस माइनस इसका गुणा आपको इधर करना है तो ये हो जाएगा ज़ीरो, ये कितना आया दस, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए दो और एक कितना हुआ तीन, विषम है इसलिए माइनस लग जाएगा, इतना हो गया। इसके बाद ज्ञात करेंगे ए टू टू। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर आप दूसरी पंक्ति और दूसरा स्तंभ आपको छोड़ना है, पाँच एक कम पाँच हो जाएगा और इसके अलावा ज़ीरो माइनस तीन का यानी कि जीरो गुणे तीन करेंगे तो कितना आएगा यहाँ पर ज़ीरो आएगा, इतना। अब इसका मान कितना आ जाएगा पाँच, दो और दो चार, यानी कि सम है तो इसलिए प्लस ही रहेगा। इसके अलावा ज्ञात करेंगे ए टू थ्री। अब की बार ध्यान दीजिए आपको यहाँ पर ज्ञात करना है टू थ्री।
तो यहाँ पर जब ध्यान दीजिए आपकी बार दूसरी पंक्ति और तीसरा स्तंभ, दूसरी पंक्ति तीसरा स्तंभ ये हटा दीजिए, जीरो का गुणा करेंगे तो जीरो, फिर माइनस जीरो का गुणा इसमें करेंगे तो जीरो बराबर जीरो। यहाँ पर हम लोगों ने दूसरी पंक्ति के लिए भी सॉल्व कर लिया है इस तरीके से। अब आप तीसरी पंक्ति के सभी अवयवों के जो यहाँ पर सहगुणनखंड ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा यहाँ पर ए थ्री वन, तीसरी पंक्ति पहला स्तंभ, तीसरी पंक्ति और पहला स्तंभ छोड़िए, चार दूनी आठ हो जाएगा, माइनस दो तिहाई छः हो जाएगा। यहाँ पर देखिए तीन और एक चार, ये सम संख्या है इसलिए इसका चिन्ह प्लस ही रहेगा, बराबर आठ माइनस छः करेंगे तो दो हो जाएगा, ए थ्री टू। अब की बार देखिए तीसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ आप छोड़ेंगे तो चार एक कम चार होगा और जीरो गुणे तीन करेंगे तो जीरो आएगा, यानी कि चार माइनस जीरो इतना हो गया। अब यहाँ पर देखिए तीन दो पाँच माइनस है लग जाएगा क्योंकि विषम संख्या है, ये आ जाएगा आपका माइनस का फोर। इसके अलावा ज्ञात करेंगे ए थ्री थ्री, अब की बार तीसरी पंक्ति और तीसरा स्तंभ तो दो एक कम दो हो जाएगा और माइनस दो गुणे जीरो करेंगे तो जीरो हो जाएगा, तीन तीन छः, ये आपका यहाँ पर सम संख्या है इसलिए यहाँ पर दो आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है सबसे पहले क्या ज्ञात करना होगा, सहगुणनखंड। अब आपको सहगुणनखंड मिल गया तो अब आपको यहाँ पर जो है इससे बना यहाँ पर आव्यूह ज्ञात करना है, यानी कि सी। चलिए ध्यान दीजिए, सबसे पहले यहाँ पर हो जाएगा दस, फिर जीरो, इसके बाद जीरो, फिर यहाँ पर माइनस का दस, यहाँ पर हो जाएगा पाँच और फिर इसके बाद ज़ीरो। यहाँ पर ध्यान दीजिए दो, ये हो जाएगा माइनस का चार और फिर हो जाएगा दो, इतना हो गया। अब आपको यहाँ पर जो है सहगुणनखंडों से बना आव्यूह मिल गया। अब आपको ज्ञात करना रहेगा adjoint of A. Adjoint of A बराबर आप सी की पावर टी लिख सकते हैं या फिर सी डैश भी लिख सकते हैं। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर ये पहली रो है, इसे पहला कॉलम बनाइए दस जीरो जीरो, ये आपकी दूसरी रो है, इसे दूसरा कॉलम बनाइए माइनस दस पाँच जीरो, ये तीसरी रो है, इसे तीसरा कॉलम बनाइए थ्री माइनस फोर और टू, ये आपको मिल गया एडजॉइंट ए। अब आपको ज्ञात करना है ए इनवर्स बराबर होता है one upon determinant of A adjoint of A, इतना। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है ये हो जाएगा one upon determinant of A ten, इसका मान सबसे पहले हम लोगों ने ज्ञात किया था, यहाँ पर हो जाएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए एडजॉइंट ए ये हो जाएगा आपका दस, यहाँ पर हो जाएगा माइनस का दस, इसके अलावा थ्री, फिर यहाँ पर ध्यान दीजिए जीरो फाइव और फोर, फिर यहाँ पर है जीरो जीरो टू।
तो ये मान जो आया है यहाँ पर ये ए इनवर्स का मान हो जाएगा। चाहे तो आप टेन से इसे डिवाइड भी कर सकते हैं या फिर आप इतने पे छोड़ सकते हैं। इस तरीके से आप यहाँ पर जो है ए इनवर्स यानी कि आव्यूह ए का व्युत्क्रम ज्ञात करेंगे। इसके बाद ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर एट नाइन टेन इलेवन तीनों ध्यान दीजिए, तीन गुणे तीन कोटि के आव्यूह दिए गए हैं और आपको इन चारों में जो है यहाँ पर ए इनवर्स ज्ञात करना है। तो ये अब आप सभी का एच डब्ल्यू है। जैसे अभी इसके पहले क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व कराया गया, सेम उसी तरीके से आपको सॉल्व करना है। सबसे पहले आपको क्या करना रहेगा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना रहेगा और अगर आपका ये जीरो आ गया तो उतने पे छोड़ देना, बस सीधे लिख देना है कि ए इनवर्स का अस्तित्व तो नहीं है। लेकिन अगर इसका मान जीरो नहीं आ रहा है तो फिर आगे जैसे भी सॉल्व कराया गया उसी तरीके से आपको यहाँ पर ये सॉल्व करना है। तो ये सभी क्वेश्चन जो है आपको यहाँ पर स्वयं हल करना है। बाकी के क्वेश्चन मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करवाऊंगा। धन्यवाद।